Hello friends, welcome to MRK mechanical. यहाँ पे देखिए हम इंपॉर्टेंट क्वेश्चन करने वाले हैं HPCL विशाख रिफाइनरी के लिए। वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कराऊंगा मैं आपको, पूरा वीडियो देखना है शुरू से लेकर एंड तक, ठीक है। और ये आपकी पोस्ट होगी मेंटेनेंस टेक्नीशियन mechanical के लिए और ऑपरेशन टेक्नीशियन के लिए, ठीक है। EXAM से पहले आपको देखना है इसको ज़रूर, ठीक है। और चलिए इसमें इसमें मैं कुछ आपको बता दूँ, ठीक है। चलिए देखिए पहले फर्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। यहाँ पे यहाँ पे फर्स्ट क्वेश्चन से पहले आपको मैं थोड़ा सा कुछ बता दूँ। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे फिफ्टी जो क्वेश्चन होगा वो आपका टेक्निकल होगा, थोड़ा सा ये जानकारी होना ज़रूरी है। और फिफ्टी क्वेश्चन होगा वो नॉन टेक होगा, ठीक है, वो नॉन टेक होगा। तो फिफ्टी क्वेश्चन के लिए मैं आपको करा रहा हूँ, कोई दिक्कत नहीं, टेक्निकल करा रहा हूँ। और जो फिफ्टी क्वेश्चन जो नॉन टेक होगा, नॉन टेक होगा उसमें से क्या देखो, बीस क्वेश्चन आपका, ट्वेंटी क्वेश्चन आएगा मैथमेटिक्स का, ठीक है, और फिफ्टीन क्वेश्चन आएगा आपका रीजनिंग का, और फिफ्टीन क्वेश्चन आएगा उसमें से देखिए आपका करंट अफेयर्स और प्लस इंग्लिश होगा, ठीक है। थोड़े से क्वेश्चन इंग्लिश के पूछे जाते हैं, ठीक है, क्लियर हुआ। तो ये आपका फिफ्टी है नॉन टेक वाला। और टेक्निकल तो कोई दिक्कत नहीं, टेक्निकल वाला सिलेबस मैंने आपको दे दे रखा है और उस पर Telegram GROUP पे। तो यहाँ पे देखिए फर्स्ट क्वेश्चन देखिए पहले, which pump is the more suitable for an application where very high pressure is required to be developed at moderate discharge. तो देखिए ये क्या कह रहा है, ये कह रहा है कि कौन सा पंप सूटेबल होगा very high pressure and moderate discharge के लिए। तो देखिए हाई प्रेशर और मॉडरेट डिस्चार्ज के लिए, कम डिस्चार्ज के लिए जो जो यूज़ होता है पंप, वो आपको होता है रेसिप्रोकेटिंग पंप होता है, क्लियर, रेसिप्रोकेटिंग पंप होता है। यहाँ पे देखो आपको फिगर में दे रखा होगा, मैं आपको दिखा दूँ। फिगर में देखिए रेसिप्रोकेटिंग पंप है ये, ठीक है, रेसिप्रोकेटिंग पंप है। इसमें क्या होता है, पिस्टन सिलेंडर अरेंजमेंट होता है। ये आपकी पिस्टन दिख रही है, ये आपकी पिस्टन है। तो ये क्या करता है, ये रेसिप्रोकेटिंग करता है। अगर piston to and fro motion कर रही है इधर उधर, तो इसका मतलब होगा ये रेसिप्रोकेटिंग कर रही है। यहाँ पे क्या होता है, आपका एक होता है सेक्शन वाल्व होता है। देखो क्लियर कर दूँ मैं यहाँ पे, थोड़ा सा समझ में थोड़ा टाइम लगेगा, कोई दिक्कत नहीं, ये क्वेश्चन कर लूँ उसके बाद फिर स्पीड से करा रहा हूँ मैं। यहाँ पे देखिए ये आपका सेक्शन पाइप है, ये आपका डिलीवरी पाइप है, डिलीवरी डिलीवरी पाइप है ये वाला। तो यहाँ पे देखिए ये पिस्टन इधर से इधर जाएगी तो ये पानी है ना इधर से शक करेगा, वाटर है ना वो यहाँ से लेके यहाँ शक करेगा, पिस्टन अगर इधर जाएगी, ठीक है। और इसके बाद जैसी जैसी ये पिस्टन अगर इधर जाएगी, ठीक है, तो ये वॉल्व यहाँ पे जो वॉल्व लगा होता है वो बंद हो जाएगा, ऐसे करके ऊपर पानी चला जाएगा, क्लियर। बाद बाकी आप क्रैंक व्रैंक क्रैंक तो जानते ही हैं, क्रैंक घूमेगा, ठीक है। ये पिस्टन सिलेंडर अरेंजमेंट है, ऐसे करके घूमेगा, ऐसे करके तो ये इधर उधर होता जाएगा, क्लियर। चलिए ये आपका पिस्टन सिलेंडर अरेंजमेंट से क्वेश्चन था। तो चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्लियर हो रहा होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, what is the primary function of mechanism. तो प्राइमरी फंक्शन ऑफ मैकेनिज्म होता है वो क्या होता है भाई, आपका मोशन ट्रांसमिशन के लिए यूज़ करते हैं, ठीक है। प्राइमरी फंक्शन ऑफ मैकेनिज्म का प्राइमरी फंक्शन होता है वो मोशन ट्रांसमिशन होता है, तो डी आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं यहाँ पे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, थ्री क्वेश्चन देखिए, which are the number of slide sliding and turning pair slider crank mechanism. तो स्लाइडर क्रैंक मैकेनिज्म आपको दिख रखा होगा, ये स्लाइडर क्रैंक मैकेनिज्म है, ठीक है। इसमें आपको पूछा है कि कितने पेयर टर्निंग पेयर होते हैं, कितने स्लाइडर पेयर होते हैं। तो यहाँ पे देखिए इसका आंसर हो जाएगा वन स्लाइडिंग पेयर होता है और थ्री टर्निंग पेयर होता है, ठीक है, इतने होते हैं, तो ए आंसर हो जाएगा इसका। चलिए और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, क्वेश्चन नंबर फोर देखिए, very most important question है ये। Which of the following relation is true for coefficient of performance C O P, ठीक है। तो यहाँ पे मैं आपको बता दूँ इसको डिटेल में। देखो सी ओ पी जो होता है उसकी फुल फॉर्म होती है कोफिशिएंट, कोफिशिएंट ऑफ परफॉर्मेंस होती है, ठीक है। और सी ओ पी का जो फॉर्मूला होता है वो होता है desire effect, desire effect upon work input, ठीक है, वर्क इनपुट होता है एक्चुअल फार्मूला जो होता है। और इसका कोफिशिएंट ऑफ परफॉर्मेंस का जो फार्मूला होता है वो आपका होता है सी ओ पी, ठीक है, C O P heat pump is equal to one plus C O P refrigerator, ठीक है। तो इसमें दे रखा है इस टाइप का फार्मूला, देखो इसमें नहीं दे रखा कहीं भी, ठीक है। तो ये देखो किस तरीके से होगा, ये सी ओ पी हीट पंप है ना, सी ओ पी हीट पंप को ऐसे लिख लेंगे, ये सी ओ पी रेफ्रिजरेटर को इसको इधर लेके आएंगे तो minus C O P refrigerator is equal to one होगा। तो ये कि ये वाला जो फार्मूला है वो पहला ऑप्शन है, ठीक है, गौर से देखिए। तो पहला ऑप्शन देखिए C O P heat pump minus C O P refrigerator is equal to one, तो पहला ऑप्शन हो जाएगा क्लियर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो देखिए क्वेश्चन आपको समझ में आ रहे होंगे। तो सबसे पहले आपको देखो क्या करना है, सबसे पहले आपको क्या करना है, देखिए ध्यान से देखिए। सबसे पहले आपको Telegram GROUP JOIN कर लेना है, ठीक है। अभी जाइए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देखिए, ज़्यादा से ज़्यादा दस सेकंड लगेगा आपको ज्वाइन करने में। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइए, वहाँ पे आपको लिंक दे रखा होगा, ठीक है, Telegram link लिखा होगा, उस पर क्लिक करना है और आपको सीधे आपको वहाँ पे टेलीग्राम ज्वाइन हो जाएगा। टेलीग्राम ज्वाइन होने के फ़ायदे क्या हैं मैं आपको बता दूँ, इसकी PDF है जो आपको मिल जाएगी और अपडेट आपको मिलती रहेंगी रोज़ के रोज़, ठीक है। और आपको क्या करना है, देखो आपको चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना है, ठीक है। सब्सक्राइब करना है, सब्सक्राइब करने से क्या होगा, आपको नोटिफिकेशन ज़रूर मिलती रहेगी। जो लोग डिप्लोमा मैकेनिकल के डिप, डिप्लोमा मैकेनिकल के हैं, ठीक है, डिप्लोमा मैकेनिकल इंजीनियरिंग करे हुए हैं, ठीक है, और जितने भी एग्ज़ाम है पीएसयू के, ठीक है, पीएसयू एग्ज़ाम जैसे आईओसीएल होता है, HPCL हो गया, एनएफएल हो गया, ठीक है, एनपीसीआईएल हो गया, ये सारे एग्ज़ाम हैं, इनकी तैयारी मैं करवाता हूँ। तो आपको क्या करना है, रोज़ के रोज़ क्वेश्चन आंसर देखने हैं, ठीक है। इसरो भी है आपका, इसरो गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन है, तो इसरो की तैयारी भी बहुत सारी वीडियो बना चुका हूँ। और एन जो एनसीएल है, Northern Coal field limited है, इसके भी क्वेश्चन मैंने बहुत सारे करा रखे हैं, प्रीवियस एक पेपर भी करा रखे हैं, तो देख लेना। चलिए, तो सब्सक्राइब करना है, ठीक है। मैं इसलिए देखो सब्सक्राइब करने के लिए बोल रहा हूँ कि ये PDF जो बनाते हैं, देखो PDF बनाने में बहुत टाइम लगता है, मैं आपको बता दूँ, इसको टाइप करना पड़ता है, फिर एडिटिंग करना पड़ता है, ठीक है, आपके लिए पढ़ाना भी पड़ता है। तो यार सब्सक्राइब करने में क्या दिक्कत है, सब्सक्राइब कर सकते हो, लाइक कर देना वीडियो को, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, क्वेश्चन नंबर फाइव देखिए, one ton refrigerator is equal to, देखिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। वन टन रेफ्रिजरेशन जो होता है वो होता है आपको twelve thousand British thermal unit hour, ठीक है। तो मैं डायरेक्ट आपको आंसर बताता जा रहा हूँ जल्दी जल्दी। तो देखिए यहाँ पे और भी one ton very most important question है, ठीक है। ये क्या है, वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट, इसको कॉपी में लिख लेना, ठीक है। एक तो ये आंसर ये हो गया, और भी आंसर इसके बता रहा हूँ मैं। देखो वन टन रेफ्रिजरेशन जो होता है ना, उसकी जो एक्चुअल डेफिनेशन है वो है भाई one ton refrigeration is defined as the amount of refrigeration effect produced by the uniform melting of one ton one thousand, one ton का मतलब one thousand kilogram of ice from at zero degree Celsius in twenty four hours, ठीक है। तो यहाँ पे कैलकुलेशन जो करेंगे, ठीक है, one ton refrigeration three three five kilojoule in twenty four hours and चौदह सौ चालीस मिनट, तो यहाँ पे ये निकल के आएगा। तो मैं आपको बता दूँ, आपको डेफिनेशन से ज़्यादा कुछ नहीं करना, आपको क्या करना है, इसका आंसर देखना है। तो आंसर तो एक तो वो मैंने बता दिया, एक आंसर ये गया, ठीक है, दो सौ बत्तीस पॉइंट सिक्स किलोजूल पर मिनट होता है। और आंसर मैं बता दूँ, देखो और आंसर क्या है, और आंसर देखो, एक तो सबसे ज़्यादा पूछे जाने वाला वन टन रेफ्रिजरेशन का जो आंसर होता है वो सबसे ज़्यादा ये होता है दो सौ दस किलोजूल पर मिनट और थ्री पॉइंट फाइव किलोवाट, ये सबसे ज़्यादा ऑप्शन में मिलेंगे, ठीक है। तो ये दोनों याद कर रखना। उसके बाद three point five kilojoule per second होता है और होता है पचास किलो कैलोरी पर मिनट होता है। तो ये एक ये हो गया, ठीक है। तो पाँच तो यही हो गई और बारह हज़ार ब्रिटिश थर्मल यूनिट वो एक छः आंसर होते हैं इसके वन टन रेफ्रिजरेशन के। ये देखो सबसे ज़्यादा डिप्लोमा लेवल पर जो पूछा जाएगा वो ये वाले पूछे जाएंगे, ठीक है। डिप्लोमा लेवल पर ये वाले पूछे जाते हैं, लेकिन जो ज़्यादा और हायर एग्जामिनेशन हो जाते हैं उसमें ये भी है, ये भी है, ये भी है, ये इस तरीके से पूछे जाते हैं। क्लियर हुआ? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, यहाँ पे क्वेश्चन देखिए इंपॉर्टेंट है, what is the function of moderator. तो मॉडरेटर का फंक्शन क्या होता है भाई, मॉडरेटर का फंक्शन बताइए, इसमें से कौन सा होगा? Reduce the speed of neutron, तो न्यूट्रॉन की स्पीड को रिड्यूस करते हैं, ठीक है, क्लियर हुआ। चलिए नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन देखिए, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन करा रहा हूँ भाई, ठीक है, तो लाइक ज़रूर करते रहना वीडियो को। Which of the following is a power transmission element. तो पावर ट्रांसमिशन जो एलिमेंट होता है वो भाई क्या होता है, नट एंड बोल्ट नहीं होगा, स्प्रिकॉट एंड चैन, ठीक है, स्प्रिकॉट और चैन होता है वो पावर ट्रांसमिशन एलिमेंट के अंतर्गत आता है, तो बी आंसर इसका सही हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, इसकी PDF आपको मिल जाएगी, बस Telegram GROUP को ज्वाइन कर लेना, ठीक है। Machine element such as bearing are, तो मशीन एलिमेंट भाई कौन सा, इसका आंसर बताइए। देखो इसका आंसर पहले सबसे पहले कौन देगा, कमेंट बॉक्स में आंसर बताइए इसका कौन सा होगा, ए बी सी डी, क्या आंसर होगा बताइए। देखिए इसका जो आंसर हो जाएगा भाई वो हो जाएगा सपोर्टिंग एंड टाइप एलिमेंट, ठीक है, सपोर्टिंग टाइप एलिमेंट होता है। बियरिंग की जो डेफिनेशन होती है, वो बियरिंग जो होता है ना, वो किसी भी शाफ्ट को रनिंग कंडीशन में सपोर्ट करने के लिए होता है, ठीक है। तो ये तो आपको दिख रहा है, ये कौन सी बियरिंग है, रोलर बियरिंग, रोलर बियरिंग है, ठीक है, ये रोलर बियरिंग। एक आती है जनरल बियरिंग, ठीक है। तो जनरल बियरिंग जो होती है, रोलर बियरिंग होती है एक, तो रोलर होती है एक general, J O U R N A L. तो दोनों के काम क्या होते हैं, देखो जन रोलर बियरिंग की डेफिनेशन क्या होती है कि शाफ्ट को उसकी अलोंग द डायरेक्शन, ठीक है, ये शाफ्ट है मान लो, इसकी अलोंग द डायरेक्शन लोड को सहन करने के लिए होते हैं, ठीक है। और जनरल बियरिंग जो होती है, ये शाफ्ट है तो इसके ऊपर जनरल बियरिंग ऐसे लगेगी, तो जनरल बियरिंग होगी परपेंडिकुलर शाफ्ट होगी, परपेंडिकुलर लोड को सहन करने के लिए होगी जनरल बियरिंग। तो मैं आपको बता दूं, मैंने देखो मैंने वर्क किया है आई ओ सी एल में, ठीक है, पाइपलाइन डिवीज़न में, तो वहाँ पे क्या है आपको बियरिंग से बहुत ज़्यादा वर्क होता है, बियरिंग चेंज करनी पड़ती है, तो वहाँ पे क्या है मुझे पता है इस बारे में, तो इसको मैं बता रहा हूँ। सबसे ज़्यादा जनरल बियरिंग और रोलर बियरिंग ख़राब होती हैं, तो वहाँ पे चेंज करनी पड़ती हैं, ठीक है। तो ये हो गया आपका सपोर्टिंग टाइप एलिमेंट होते हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखिए, वहाँ पे क्वेश्चन नंबर नाइन देखिए। क्वेश्चन नंबर नाइन में क्या है, which of which of the following is a not a surface finishing process. तो सरफेस फिनिशिंग प्रोसेस में से कौन सा नहीं है ये बता रहा है, पूछ रहा है। तो देखो हॉर्निंग, बफिंग, लैपिंग या टर्निंग, कौन सा नहीं है अभी, तो टर्निंग जो है ना वो आपका सरफेस फिनिशिंग प्रोसेस नहीं है, ठीक है। इसके अलावा देखिए हॉर्निंग है, हॉर्निंग है, बफिंग है और लैपिंग है, ये सब सरफेस फिनिशिंग प्रोसेस में आते हैं। तो देखिए बफिंग के बारे में सबसे पहले बता दूं, बफिंग का जैसे मान लो कोई प्रोडक्ट है इसका यहाँ पे और आपको बफिंग करनी है इस प्रोडक्ट पे, तो ये व्हील होगा ना, इस व्हील के ऊपर ये कॉटन फैब्रिक का होता है, ठीक है, कॉटन फैब्रिक का बना होता है। ये शाइनिंग प्रदान करने के लिए है, शाइन प्रदान, शाइनिंग करने के लिए किसी प्रोडक्ट पर शाइन करने के लिए बफिंग की जाती है, क्लियर। और हॉर्निंग के बारे में तो पता ही होगा कि इंटरनल, आपका इंटरनल पाइप है, ये टूल है आपका हॉर्निंग टूल, ठीक है। तो इस तरीके से आपका इंटरनल फिनिशिंग होती है किसी भी पाइप के अंदर, हॉर्निंग के अंदर। और आपका लैपिंग जो होती है वो लैपिंग आपका बहुत ही कम एक मात्रा में फिनिशिंग करने के लिए किसी भी प्रोडक्ट पे यूज़ करी जाती है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। तो यहाँ पे क्वेश्चन नंबर टेन देखिए, very most important question. यहाँ पे एब्सोल्यूट प्रेशर मेजर बाय, तो एब्सोल्यूट प्रेशर का वो फॉर्मूला होता है P absolute equal to P gauge plus P A T M, ठीक है, यही होता है ना, बहुत बार पढ़ा होगा और बहुत बार आता भी है ये। तो देखिए इसका जो आंसर हो जाएगा भाई वो हो जाएगा gauge pressure, gauge pressure plus atmospheric pressure, ठीक है, बी आंसर हो जाएगा, ठीक है, क्लियर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर इलेवन देखिए। क्वेश्चन नंबर इलेवन में क्या है, the process in which the heat transfer take place through a boundary is called as. तो देखिए नो हीट ट्रांसफ़र बोल रहा है। देखिए मैं आपको बता दूं ये कोई सिस्टम है, ठीक है, ये सिस्टम है और ये बाहर का जो एरिया है वो वो सराउंडिंग होता है, ये बाउंड्री होगी और ये सिस्टम हो गया अंदर का। तो कोई भी हीट ट्रांसफ़र नहीं होगा, ठीक है, यहाँ से लेके यहाँ तक कोई भी हीट ट्रांसफ़र नहीं होगा, तो उसको हम बोलेंगे ना तो हीट जाएगी ना आएगी, तो उसको हम बोलेंगे आइडियाबेटिक प्रोसेस, ठीक है, आइडियाबेटिक प्रोसेस बोलते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व देखिए, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये भी, हीट ट्रांसफ़र। तो हीट ट्रांसफ़र क्या होते हैं भाई, ये पॉइंट फंक्शन होता है या पाथ फंक्शन होता है, ट्रांसफ़र होता है, नन ऑफ तो इसका आंसर जो हो जाएगा भाई वो हो जाएगा पाथ फंक्शन। तो देखो हीट ट्रांसफ़र और वर्क ट्रांसफ़र, ठीक है, W O R K work transfer, work transfer, heat transfer और वर्क ट्रांसफ़र होते हैं वो दोनों पाथ फंक्शन होते हैं, क्लियर। यहाँ पे पॉइंट फंक्शन क्या होते हैं, पॉइंट फंक्शन भाई आपकी प्रॉपर्टीज़ होती हैं, ठीक है, प्रॉपर्टी आपने पढ़ी होंगी भाई, प्रॉपर्टी इंटेंसिव और एक्सटेंसिव प्रॉपर्टी पढ़ी होंगी। तो इंटेंसिव प्रॉपर्टी होती है आपकी, ठीक है, मैं आपको क्लियर कर दे रहा हूँ, थोड़ा रुक जाइए, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए जो हीट ट्रांसफ़र है, हीट ट्रांसफ़र का आंसर बता दिया मैंने। हीट ट्रांसफ़र और वर्क ट्रांसफ़र जो होते हैं वो आपके थर्मोडायनेमिक प्रॉपर्टी नहीं होती हैं, ठीक है, वो होते हैं आपके पाथ फंक्शन होते हैं, पहली बात तो ये है, और थर्मोडायनेमिक प्रॉपर्टी नहीं होती है, ठीक है। और बाउंड्री फिनोमेना होते हैं ये हीट ट्रांसफ़र और पाथ और क्या कहते हैं वर्क ट्रांसफ़र, ये तो हो गया क्लियर। अब पॉइंट फंक्शन पे आते हैं। पॉइंट फंक्शन में आपका देखिए प्रॉपर्टी होती है, तो आपकी प्रॉपर्टी जो होती है एक होती है आपकी इंटेंसिव, एक तो होती है इंटेंसिव, वो होती है एक्सटेंसिव, ठीक है, ये तो होती है। तो इंटेंसिव प्रॉपर्टी होती है, उसके बारे में मैं थोड़ा बता दे रहा हूँ। इंटेंसिव प्रॉपर्टी जो होती है वो होती है आपकी इंडिपेंडेंट ऑन मास और साइज़, मतलब ये मास और साइज़ पे डिपेंड नहीं करती हैं, ठीक है। और एक्सटेंसिव प्रॉपर्टी होती है वो मास और साइज़ पे डिपेंड करती हैं। अब इंटेंसिव प्रॉपर्टी कौन कौन सी होती है भाई, देखिए मैं यहाँ पे लिख दे रहा हूँ शॉर्ट में, इंटेंसिव, ठीक है, और एक्सटेंसिव। तो इंटेंसिव प्रॉपर्टी आपकी होती है प्रेशर है, टेम्परेचर है, केल्विन है, आपका म्यू, आपकी डेंसिटी, वो डेंस वो होगी आपकी काइनेटिक विस्कोसिटी, ठीक है। और एक्सटेंसिव प्रॉपर्टी में क्या हो जाएगा भाई, जो मास पे डिपेंड करेंगे, वॉल्यूम है, मास है, एच मतलब एंथैल्पी और you internal energy और एस आपकी एस होती है एंट्रोपी, ठीक है। तो एच का एंथैल्पी होती है, एच बराबर you plus P V होता है, ठीक है, आपने बहुत बार पढ़ा होगा। प्रेशर एंड वॉल्यूम का जो प्रोडक्ट होता है, इंटरनल एनर्जी और प्रेशर एंड वॉल्यूम का प्रोडक्ट होता है, उसको हम एंथैल्पी बोलते हैं एच से, ठीक है। इतने सारे क्वेश्चन हो गए क्लियर। तो जो हीट ट्रांसफ़र है आपका वो आपका पाथ फंक्शन है, क्लियर। चलिए यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन देखिए, the amount of heat transfer to convert unit mass solid vapour और वाइस वर्सा is called. तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन जाता है थोड़ा सा, देखिए समझिए। यहाँ पे देखिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन क्या बन जाता है, यहाँ पे देखिए मैं आपको बता दे रहा हूँ। यहाँ पे देखिए सॉलिड है, ये आपका सॉलिड है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे आता है लिक्विड, लिक्विड हो गया। उसके बाद यहाँ पे आते हैं वेपर, ठीक है, ये वेपर हो गया। तो देखिए यहाँ पे सॉलिड से ले सॉलिड से वेपर, अगर सॉलिड कोई चीज वस्तु है उसको वेपर में डायरेक्ट अगर बदल रहा है तो उसको बोलेंगे हम, अब उसको बोलेंगे लेटेंट हीट ऑफ सब्लिमेशन, ठीक है। क्या बोलेंगे, लेटेंट हीट ऑफ सब्लिमेशन, ये आंसर हो जाएगा इसका। और सॉलिड से अगर ये इधर सॉलिड से अगर ये जा रहे हैं हम लिक्विड जा रहे हैं तो लेटेंट हीट ऑफ क्या बोलेंगे, फ्यूज़न बोलेंगे, ठीक है, latent heat of fusion solid से लिक्विड के लिए। और लिक्विड से हम अगर वेपर में जा रहे हैं, लिक्विड से वेपर में चेंज कर रहे हैं तो लेटेंट हीट ऑफ वेपोराइजन बोलेंगे, ठीक है। ये बहुत सारे क्वेश्चन पूछे जाते हैं इस तरीके से, तो आप समझ सकते हो, मैंने आपको बता दिया है। सॉलिड से अगर डायरेक्ट वेपर में बदलें तो लेटेंट हीट ऑफ सब्लिमेशन, ठीक है। तो वही क्वेश्चन पूछ रहा है, the amount of heat transfer convert unit mass solid vapour, solid से लेके वेपर में, ठीक है, दिख रहा है, तो लेटेंट हीट ऑफ सब्लिमेशन बोलेंगे, क्लियर। चलिए सी आंसर हो जाएगा इसका। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर्टीन देखिए। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन में क्या बोला है, what is the relation between brake efficiency, internal efficiency and mechanical efficiency. तो इसका आंसर क्या होगा भाई, इसका आंसर हो जाएगा भाई सी आंसर हो जाएगा, ठीक है। ब्रेक एफिशिएंसी होता है internal efficiency into mechanical efficiency. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। यहाँ पे क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन देखिए, फिफ्टीन क्वेश्चन नंबर में क्या है, the dew point temperature is less than wet bulb temperature. तो देखो D B T dew dew bulb temperature, ठीक है, D P T sorry dew point है ना, D P T dew point temperature minus डब्ल्यू बी टी, ठीक है, ये कंडीशन बन रही है। तो ये आपका रेफ्रिजरेशन से रेफ्रिजरेशन से है, इंपॉर्टेंट चैप्टर है और वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो इसका जो आंसर हो जाएगा भाई वो हो जाएगा आपका अनसैचुरेटेड एयर, ठीक है, अनसैचुरेटेड कंडीशन में बनती है जब ड्यू पॉइंट टेम्परेचर कम होता है वेट बल्ब टेम्परेचर से। क्लियर। तो नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन देखिए। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन क्या है, friction factor is laminar flow is given by. तो फ्रिक्शन फैक्टर लैमिनार फ्लो के लिए क्या होगा, वो होगा आपका sixty four by Reynolds number, ठीक है। और रेनॉल्ड्स नंबर क्या होता है, R A is equal to, Reynolds number का फॉर्मूला होता है R is equal to rho rho V D upon mu, ठीक है, ये होता है रेनॉल्ड्स नंबर। तो रेनॉल्ड्स नंबर क्या दर्शाता है भाई, रेनॉल्ड्स नंबर आपको दर्शाता है कि फ्लो की कंडीशन बताता है, फ्लो किस तरीके का, लैमिनार है या टर्बुलेंट है। तो मैं आपको यहाँ पे बता दूँ, जो रेनॉल्ड्स नंबर होता है अगर दो हज़ार से और कम है तो आपका फ्लो होगा वो लैमिनार होगा, ठीक है। और चार हज़ार से अगर ज़्यादा है तो आपका फ्लो होगा वो आपका टर्बुलेंट होगा, ठीक है। अब यहाँ पे लैमिनार और टर्बुलेंट की बात आ जाती है, तो देखो पाइप में ये आपका पाइप है, ठीक है, इसमें आपका फ्लो कर फ्लो बह रहा है, ठीक है, ये आपका फ्लो है। तो लैमिनार कब बोलेंगे, जब फ्लूइड के पार्टिकल होंगे वो एक दूसरे को क्रॉस एक दूसरे को क्रॉस नहीं करेंगे, ठीक है, लेयर बाई लेयर फ्लो करेंगे, तो उसको हम बोलेंगे लैमिनार फ्लो। और एक टर्बुलेंट फ्लो आता है, उस टर्बुलेंट फ्लो में क्या होता है कि उल्टा सीधा मतलब फ्लूइड पार्टिकल होते हैं एक दूसरे को क्रॉस कट करते हैं, ठीक है, एक दूसरे को क्रॉस करते हैं, तो उसको हम बोलेंगे टर्बुलेंट। इसमें भंवर बनता है, टर्बुलेंट फ्लो बोलेंगे, क्लियर। तो ये बहुत सारे क्वेश्चन बन जाते हैं इससे। तो फ्रिक्शन फैक्टर जो होता है वो एफ होता है। तो आपने एक देखा होगा head loss due to friction जो होता है वो आपका क्या होगा भाई, क्या फार्मूला होता है head loss Darcy formula, four F L V square upon two G D, ठीक है, ये आंसर ये हो जाएगा, ये कुछ ये एक्स्ट्रा क्वेश्चन है, ठीक है, क्लियर। तो ये फ्रिक्शन फैक्टर जो लैमिनार फ्लो के लिए होता है चौंसठ बाई आर ई होता है, सिक्सटी फोर बाई आर ई, ये आपका कैलकुलेशन से निकलता है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर सेवनटीन देखिए, energy stored in a body within elastic limit is called. तो एनर्जी स्टोर करेंगे किसी बॉडी के लिए तो विद इन इलास्टिक लिमिट के अंदर, तो क्या बोलेंगे, रेजिलेंस या स्ट्रेन एनर्जी या बोथ एंड बी। तो देखिए इसका जो आंसर हो जाएगा वो होगा बोथ ए बी, ठीक है, रेजिलेंस और स्ट्रेन एनर्जी। तो देखो मैं आपको बता दूं, आपके पास एक स्प्रिंग है, ठीक है, ये स्प्रिंग है आपकी, ये आप यहाँ पे लोड लगा दिया, ठीक है, डब्लू लोड लगा दिया, तो स्प्रिंग आपकी क्या हो जाएगी भाई, स्प्रिंग आपकी पिचक जाएगी, ठीक है, दब जाएगी, कुल मिला के दब जाएगी। तो इसके अंदर जो प्रॉपर्टी होगी वो रेजिलेंस और स्ट्रेन एनर्जी की होगी, ठीक है। यहाँ पे एक और क्वेश्चन बन जाती है, strain energy body within elastic limit बोल रहा है तो रेजिलेंस या स्ट्रेन एनर्जी होगी, रेजिलेंस, ठीक है। और अगर up to up to elastic limit बोलते हैं, अप टू इलास्टिक लिमिट बोले तो वहाँ पे प्रूफ रेजिलेंस आंसर होता है, P R W F proof resilience, ठीक है। ये और स्प्रिंग के अंदर जो प्रॉपर्टी होती है ना वो रेजिलेंस की होती है, क्लियर। तो चलिए नेक्स्ट देखते हैं, इसका आंसर हो जाएगा भाई सी आंसर, ठीक है। देखिए क्वेश्चन नंबर 18 देखिए, वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, the bending formula of given. तो बेंडिंग फार्मूला क्या होता है भाई, M upon I sigma upon Y is equal to E upon R, ठीक है, यही होता है ना बेंडिंग इक्वेशन वाला फार्मूला। तो ये यहाँ पे देखिए इसका आंसर कौन सा हो जाएगा भाई, M upon I sigma upon E upon R, तो सी आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो ये होगा। टॉर्जनल इक्वेशन क्या होती है आपको पता है? टॉर्जनल इक्वेशन बताइए, कोई बताए टॉर्जनल इक्वेशन, कमेंट बॉक्स में टॉर्जनल इक्वेशन लिख के बताना, ठीक है, क्या होगी। तो टी अपॉन जे होते हैं, जी थीटा अपॉन एल होता है और टाउ अपॉन आर होती है, ये होती है ना टॉर्जनल इक्वेशन, ठीक है। ये आपके सोम के क्वेश्चन है, क्लियर। चलिए तो यहाँ पे बेंडिंग इक्वेशन आपको सी ऑप्शन हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 19 देखिए, क्वेश्चन नंबर 19 में क्या बोल रहा है, for small discharge and high pressure following pump is preferred. Very most important है, वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट, ये क्वेश्चन सबसे ज़्यादा पूछे जाते हैं, ठीक है, ये ऑयल इंडस्ट्री जो भी होती है। तो स्मॉल डिस्चार्ज मतलब कम डिस्चार्ज है और हाई प्रेशर है, तो वही होगा भाई रेसिप्रोकेटिंग पंप होगा। और यहीं पे एक और क्वेश्चन और बन जाता है, high discharge, high discharge, high discharge और लो प्रेशर, लो प्रेशर, तो वहाँ पे क्या हो जाएगा, सेंट्रीफ्यूगल पंप, क्लियर। तो दोनों क्वेश्चन अलग अलग हैं, ध्यान रख लेना, ठीक है। स्मॉल डिस्चार्ज और हाई प्रेशर के लिए बोलेगा तो रेसिप्रोकेटिंग पंप, और हाई डिस्चार्ज और स्मॉल प्रेशर को होगा तो सेंट्रीफ्यूगल पंप, क्लियर। दो क्वेश्चन बनेंगे। चलिए तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, question number 20। Question number 20 में क्या बोल रहा है, एक carburettor is used for supply. तो कार्बोरेटर जो होता है वो क्या सप्लाई करता है, वो पेट्रोल एंड एयर करता है, क्लियर, सी आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 21 देखिए, 21 में क्या बोल रहा है, a petrol engine has compression ratio. तो पेट्रोल इंजन के लिए कंप्रेशन रेशियो जो होता है वो सिक्स टू टेन होता है, ठीक है, पेट्रोल इंजन के लिए। ये आपका पेट्रोल इंजन के पी फॉर पेट्रोल इंजन, और 15 से 25 होता है आपका डीजल इंजन के लिए, ठीक है, D I E S E L, ठीक है, डीजल इंजन के लिए होता है। और एक होता है बारह से बारह से सोलह, वो डुअल इंजन के लिए होता है, डुअल इंजन, ठीक है, बारह से सोलह होता है, डुअल इंजन के लिए होता है, क्लियर। यहाँ पे कंप्रेशन रेशियो एक टर्म्स आया है, ये क्या होता है, तो कंप्रेशन रेशियो जो होता है वो आपका टोटल वॉल्यूम, मतलब V S plus V C upon V C, total volume upon clearance volume होता है, ठीक है, ये बहुत बार बता चुका हूँ, ठीक है। तो चलिए नेक्स्ट बात देख, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 22 देखिए, a two stroke cycle engine gives the number of power stroke as compare to the four stroke cycle engine at the same speed, engine speed. तो देखिए सेम इंजन स्पीड है, ठीक है, और यहाँ पे क्या पूछ रहा है कि आपका ये पूछ रहा है कि कि कितने साइकिल टू स्ट्रोक इंजन में और फोर स्ट्रोक इंजन में कंपेयरिंग बता रहा है कि कौन साइकिल ज़्यादा करेगा कुल मिला के, सेम अगर स्पीड होगी तो। तो मैं आपको बता दूँ कि जो डबल साइकिल करेगा, टू स्ट्रोक होगा, ठीक है, टू स्ट्रोक इंजन होगा, एक तो टू स्ट्रोक इंजन है, एक फोर स्ट्रोक इंजन है, तो कौन कौन से में साइकिल ज़्यादा होंगे, ठीक है, नंबर ऑफ रिवॉल्यूशन होंगे वो किसमें ज़्यादा होंगे, टू स्ट्रोक में आ जाते होंगे तो डबल करेगा, ठीक है, सी आंसर हो जाएगा। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, ठीक है, वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। चलिए नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन ट्वेंटी थ्री क्वेश्चन देखिए, प्रोजेक्शन वेल्डिंग इज, तो प्रोजेक्शन वेल्डिंग में, प्रोजेक्शन वेल्डिंग में क्या होगा भाई, कौन सी वेल्डिंग होती है प्रोजेक्शन वेल्डिंग? प्रोजेक्शन वेल्डिंग होती है मल्टी स्पॉट वेल्डिंग होती है, ठीक है, ए आंसर हो जाएगा इसका, मल्टी स्पॉट वेल्डिंग होती है। इसको समझ लेते हैं थोड़ा सा। देखिए यहाँ पे एक तो ये सिंगल स्पॉट दिख रहा है, ये सिंगल स्पॉट है, लेकिन मल्टी स्पॉट, एक ये स्पॉट लग रहा है, एक स्पॉट लग रहा है, ठीक है, एक और लगा सकते हैं। तो मल्टी स्पॉट वेल्डिंग जो होती है उसको ही हम प्रोजेक्शन वेल्डिंग बोलते हैं, ठीक है। और एक वेल्डिंग और आती है जिसमें जैसे मान लो ये वेल्डिंग है, इस पर करनी है तो एक रोलर होता है ऐसे करके, तो कंटिन्यूस स्पॉट वेल्डिंग बोलते हैं इसको, कंटिन्यूस स्पॉट वेल्डिंग बोलते हैं इसको, roller where roller roller spot welding भी बोलते हैं, क्लियर। तो यहाँ पे हो जाएगा, तो कंटिन्यूस स्पॉट वेल्डिंग का वाला ये वाला ऑप्शन आ गया, ठीक है, जिसपे अभी मैंने एग्जांपल बताया था। और प्रोजेक्शन वेल्डिंग का वो हो गया आपका मल्टी स्पॉट वेल्डिंग, क्लियर। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। देखिए important, very most very most important, ठीक है, ये क्वेश्चन यहाँ पे देखिए, ऑर्नामेंट्स आर कास्टेड बाय, तो ऑर्नामेंट्स होते हैं आपके आभूषण होते हैं जो पहनने वाले होते हैं, वो किससे कास्टेड किए जाते हैं, मतलब कास्टिंग किससे की जाती है। तो देखिए इसका आंसर जो होगा भाई प्रेस कास्टिंग है, ठीक है। इसका जो एक्चुअल आंसर मैं आपको बता दूँ स्लश कास्टिंग होता है, S L U S H, slush casting, ठीक है। ये स्लश कास्टिंग जो होता है वो आंसर होता है, लेकिन इसमें ऑप्शन नहीं दिया है तो प्रेस कास्टिंग होगा, ठीक है, प्रेस कास्टिंग होगा। उसमें स्लश कास्टिंग में आपके टॉयज़ भी बनाए जाते हैं, जो बच्चों के खिलौने होते हैं ना वो आपके बनाए जाते हैं, और आभूषण बनाए जाते हैं, ऑर्नामेंट बनाए जाते हैं, ठीक है, ये चीज़ बनाई जाती है, क्लियर। तो इसका आंसर भाई क्या होगा भाई, प्रेस कास्टिंग होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या है, पच्चीस क्वेश्चन देखिए, twenty five, the core in the centrifugal casting is made of. तो जो कोर होती है, अब देखो कोर क्या होती है, मैं आपको बता दूँ, कोई कास्टिंग करनी है आपको, ठीक है, उसके अंदर आपको हॉलो सेक्शन पार्ट बनाना, हॉलो सेक्शन, तो हॉलो, हॉलो मतलब आपका पोला करना उसके अंदर, ठीक है, हॉलो समझ रहे होंगे, ठीक है, पाइप की तरह। तो हॉलो बनाना है तो उसके लिए कोर यूज़ करते हैं, वही उसको ही बोलते हैं। हॉलो सेक्शन को बनाने के लिए जिस चीज़ की यूज़ करी जाती है वही आपकी कोर होती है, ठीक है, कोर। तो बहुत बार बता चुका हूँ कोर के बारे में, मतलब लेकिन सेंट्रीफ्यूगल कास्टिंग जो होती है ना, सेंट्रीफ्यूगल कास्टिंग, उसमें कोई भी कोर यूज़ नहीं होती, ठीक है, no casting no core use, ठीक है, कोई भी कोर यूज़ नहीं होती, ठीक है, क्लियर हुआ। एक क्वेश्चन और पूछा था कास्टिंग से, कोप एंड ड्रैग वाला, ठीक है, ये आपका पैटर्न है, तो कोप ऊपर वाले को बोला जाएगा, ऊपर वाला भाग कोप होता है, ड्रैग ड्रैग नीचे वाला होता है, ये सबसे ज़्यादा बीच वाला जो पार्ट होता है चीक बोलते हैं, ठीक है। ये सबसे ज़्यादा क्वेश्चन पूछे जाते हैं कास्टिंग से, क्लियर हुआ। और भी क्वेश्चन आते हैं तो मैं आपको करा दूंगा, बस इससे पहले देखो दोस्तों, इसको पहले देखो मैं आपको बता दूं, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना। इसलिए लाइक करना है क्योंकि देखो वीडियो मेहनत से बनता है। रात को बारह बज रहे हैं, ठीक है, बारह बज रहे हैं रात को, मैं वीडियो बना रहा हूँ जाग के आपके लिए, ठीक है ना। आप तो देख लेना, आप अपलोडिंग टाइम देख लेना, बारह बजे होगा, तो रात को बारह बज रहे हैं। तो आपको क्या करना है भाई, सब्सक्राइब कर लेना चैनल को, ठीक है, और शेयर कर देना दोस्तों के साथ। इसकी PDF है, देखो इसकी PDF आपको PDF इसकी चाहिए तो आपको PDF मिल जाएगी, आपको Telegram group join कर लेना है, उसको PDF आपको मिल जाएगी, क्लियर। चलिए यहीं पे फिनिश करता हूँ वीडियो को। जय हिंद, जय भारत।